Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की क्लास में हम हाइपर सेंसिटिविटी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या-क्या चीज़ें मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। हाइपर सेंसिटिविटी क्या होता है, किस तरीके से होता है और उसके टाइप्स कौन-कौन से हैं। टाइप 1, 2, 3 एंड 4, चार टाइप्स होते हैं। वो सारी चीज़ें आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हाइपर सेंसिटिविटी होता क्या है। तो जैसे आप देख सकते हो किसी चीज़ के लिए आपकी बॉडी ज़्यादा सेंसिटिव बन जाती है, मतलब कि वो चीज़ इतना ज़्यादा रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है, आपकी बॉडी फिर भी उसके लिए ज़्यादा रिस्पॉन्स शो करेगी, ज़्यादा सेंसिटिविटी शो करेगी, उसी को हाइपर सेंसिटिविटी बोलते हैं। आप देख सकते हो कि क्या लिखा गया है, इम्यून एंड इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होता है ये बॉडी का। तो एक टाइप का इम्यून रिस्पॉन्स है जो कि होस्ट के लिए ही हार्मफुल है। नॉर्मली हम इम्यून रिस्पॉन्स तब शो करते हैं जबकि हम सामने जो भी एंटीजन हमारी बॉडी के अंदर एंटर किया है उसको हमें ख़त्म करना है या उसको हमें डिस्ट्रॉय करना है, उसके लिए हमारी बॉडी इम्यून रिस्पॉन्स शो करती है। बट हाइपर सेंसिटिविटी में ऐसा इम्यून रिस्पॉन्स शो होने लग जाता है कि जो हमारी ही बॉडी के लिए हार्मफुल हो जाता है, यानी होस्ट की बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल ये रिस्पॉन्स होता है। आप देख सकते हो यहाँ लिखा गया है ओवर रिएक्शन। हमारी बॉडी ज़्यादा ओवर रिएक्ट कर रही होती है एक पर्टिकुलर एंटीजन के लिए, मतलब नॉर्मली जो उसे रिएक्ट करना चाहिए उससे ज़्यादा रिएक्शन शो कर रही है, तो इसीलिए होस्ट की बॉडी के लिए ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होती है। अब हार्मफुल किस तरीके से होती है, तो आप देख सकते हो कि कुछ ऐसे सिम्टम्स जो हैं हमारी बॉडी के रिस्पॉन्स के डैमेज वगैरह कॉज करने लग जाते हैं बॉडी को। ये डैमेज एक्चुअली वो सब्सटेंस नहीं कॉज कर रहा जो हमारी बॉडी के अंदर आया है। जैसे मान लो एक पैथोजन आया है, वो पैथोजन इतना ज़्यादा इफेक्ट हमारी बॉडी को नहीं कर रहा जितना हमारी बॉडी का रिस्पॉन्स उस पैथोजन के लिए हमें इफेक्ट कर रहा है। समझ पा रहे हो? तो डैमेज जो एक्चुअली उस सब्सटेंस को करना चाहिए था उससे ज़्यादा डैमेज तो हमारी बॉडी का रिस्पॉन्स ही कर रहा है। ठीक है, तो सारे डैमेज सिम्टम्स जो होते हैं बॉडी के रिस्पॉन्स की वजह से होते हैं, एक्चुअल में सब्सटेंस की वजह से नहीं होते। तो ये वाली जो प्रोसेस है किस वजह से होती है, तो आपको लिखा गया है यहाँ टी हेल्पर cells होते हैं, आपको पता है, उनका जो सी डी रीजन होता है उसके अंदर कुछ चेंजेस हो जाते हैं जिसकी वजह से ये पूरी प्रोसेस जो हाइपर सेंसिटिविटी की होती है वो आपको देखने को मिलती है। हाइपर सेंसिटिविटी होने के लिए दो सेपरेट इंटरैक्शंस होना ज़रूरी है विद द एंटीजन। मतलब एक्चुअली क्या होता है कि हमारी बॉडी जब भी इम्यून रिस्पॉन्स शो करती है वो एक पर्टिकुलर एंटीजन से एक बारी इंटरैक्ट करने पर शो करती है। मतलब उसने देखा कि ये पर्टिकुलर एंटीजन बॉडी के अंदर आया है और उसके लिए वो रिएक्शन शो कर दे, उसे हम इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं।
बट जब सेम एंटीजन से दो बार हमारी बॉडी दो बार इंटरैक्ट करेगी, दो सेपरेट इंटरैक्शंस उसके साथ होंगी, तो उस टाइम पे हाइपर सेंसिटिविटी होती है। मतलब एक बारी में जो इफेक्ट उसे शो करना था, दूसरी बारी में भी वही इफेक्ट शो कर रही है, तो डबल हो जाएगा, इसीलिए डैमेज कॉज होती है। ठीक है, अब दो सेपरेट इंटरैक्शंस एंटीजन के तरह, एंटीजन के साथ कब होते हैं, तो वो आपको लिखा गया है यहाँ। पहला होता है जब एंटीजन बॉडी के अंदर आया, तो कोई भी पैथोजन है उसके ऊपर कोई प्रोटीन था, वो एंटीजन बन के हमारी बॉडी के अंदर आया, उससे जब इंटरैक्शन हुआ तो वो फर्स्ट इंटरैक्शन था। एंड वो एंटीजन उस टाइम बॉडी के अंदर जब आया तो उसे एपीसी यानी एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल पिकअप कर लेते हैं। ठीक है, आपको पता होगा इम्यूनोलॉजी में हम बोलते हैं कि एंटीजन जब भी बॉडी के अंदर आता है तो एंटीजन प्रेजेंटिंग cells जो उसे प्रेजेंट करके आगे जाके शो करेंगे कि ऐसे ऐसे एंटीजन है, तुम एंटीबॉडी बना लो, वो जाके पिकअप कर लेते हैं उस एंटीजन को और फिर उसे ले जाते हैं लिम्फ नोड्स के पास और फिर जो भी न्यू टी cells आए हैं उन्हें शो कर देते हैं, जिससे कि टी cells एक्टिवेट हो जाएंगे, डिफ्रेंशिएशन शो कर देंगे और एंटीजन स्पेसिफिक cells बनाना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो ये फर्स्ट इंटरैक्शन है विद the antigen. Second कब आता है? जब ये एंटीजन स्पेसिफिक cells जो कि एंटीजन के स्पेसिफिक बन चुके हैं ऑलरेडी, ये फिर से एंटीजन के पास आ जाएं, एंटीजन से मिल जाएं, ठीक है, एंटीजन के साथ उनका इंटरैक्शन हो जाए, तो आप बोल सकते हो कि दो अलग-अलग इंटरैक्शंस हो रहे हैं एंटीजन के साथ, इसीलिए ये हाइपर सेंसिटिविटी आपको देखने को मिल रही है। क्लियर? अब इसके हम टाइप्स डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या टाइप्स हैं जो कि हाइपर सेंसिटिविटी के आते हैं। तो ये जो भी टाइप्स हम यहाँ डिस्कस करेंगे, ये दो साइंटिस्ट थे, इनकी क्लासिफिकेशन के बेसिस पे हैं। तो टाइप वन, टू, थ्री एंड फोर, चार टाइप्स होते हैं जो हमें डिस्कस करने हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट होती है कि ये टॉपिक समझ नहीं आ रहा है, तो अभी अच्छे से समझना, कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। तो टाइप वन कौन सा हाइपर सेंसिटिविटी होता है? देखो यहाँ मैंने मेजर ही चीज़ें लिखी हैं जो आपको याद रखनी है, इससे ज़्यादा आप पढ़ सकते हो बट याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये मेजर हैं जो कि इन सारे टाइप्स को एक दूसरे से डिस्टिंग्विश करने में मदद कर रहे हैं। तो टाइप वन वाला जो हाइपर सेंसिटिविटी होता है, इसके अंदर मास्ट सेल एक्टिवेशन होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मास्ट cells एक्टिवेट होते हैं किस वजह से? By the secretion of IgE antibodies. So there is the involvement of IgE antibody, ठीक है।
आईजीई एंटीबॉडी का सिक्रीशन होगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि मास्ट cells एक्टिवेट हो जाते हैं। ये रिस्पॉन्स एकदम से होता है, मतलब ये वाला जो भी हाइपर सेंसिटिविटी का रिस्पॉन्स होगा आपको एकदम से देखने को मिलेगा। जैसे कि आपको पता होगा बहुत सारे लोगों को एलर्जी होती है किसी किसी चीज़ से, और जैसे ही उस पर्टिकुलर एंटीजन के कांटेक्ट में उनकी बॉडी आती है एकदम से रिएक्शन शो होना शुरू हो जाता है, उन्हें छींक आने लगती है या कुछ भी ऐसी चीज़ होती है। तो वो सारी चीज़ टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी होती है। इसे इसीलिए एलर्जिक हाइपर सेंसिटिविटी भी बोलते हैं, क्योंकि एलर्जी के लिए ये होता है। जब भी किसी चीज़ के लिए एलर्जिक है पर्सन तो type one hypersensitivity response show करेगा। इसीलिए ये प्रोसेस बहुत कम टाइम में होती है, बहुत कम कुछ मिनट्स लेती है ये प्रोसेस होने में, तो इसीलिए ये हाइपर सेंसिटिविटी बहुत जल्दी देखने को मिलती है। और क्योंकि इसमें आईजीई एंटीबॉडी और मास्ट cells की इन्वॉल्वमेंट है, बेसोफिल्स की इन्वॉल्वमेंट है, इसीलिए ये एलर्जिक रिस्पॉन्स के लिए है, ठीक है। तो आपको याद रखने में इजी होगा, लिंक करके पढ़ना तब याद रहेगा। Type one allergic response, allergic है तो आईजीई, मास्ट सेल, बेसोफिल्स का इन्वॉल्वमेंट है। अब यहाँ देखो, आपको यहाँ लिखा गया है डायग्रामेटिकली, मैंने यहाँ बताया है, ये बी सेल था, एंटीजन के कांटेक्ट में आया, तो उसके बाद क्या हुआ, प्लाज्मा cells जो है, एंटी जो भी ये एंटीबॉडी है आईजीई एंटीबॉडी, इसका सिक्रीशन बढ़ जाएगा। और जब इसका सिक्रीशन बढ़ गया तो आप देख सकते हो ये जाके कहाँ बाइंड करेंगी, मास्ट cells से। मास्ट cells से इन्होंने बाइंड करा और फिर क्या होगा, सेकंड टाइम जब एक्सपोजर होगा, ये तो फर्स्ट टाइम एक्सपोजर था जो यहाँ देखा हमने, ये सेकंड टाइम हो रहा है। तो सेकंड टाइम एक्सपोजर हुआ, ये देखो ये रहा सेकंड टाइम, तो सेकंड टाइम एंटीजन आया, इन आईजीई एंटीबॉडीज से बाइंड किया, तो उसके बाद क्या होगा कि मास्ट cells कुछ चीज़ें सिक्रीट करना शुरू कर देंगे, यानी कुछ ग्रैन्यूल्स, हिस्टामिन, साइटोकाइंस वगैरह का सिक्रीशन शो करना लग जाएंगे, जिसकी वजह से एलर्जी के सिम्टम्स दिखते हैं, यानी छींक आना या कुछ भी ऐसे एलर्जिक रिस्पॉन्सेज देखने को मिलते हैं। इसका सबसे common example type one hypersensitivity का आता है एनाफाइलैक्सिस। ये एक्चुअली होता क्या है तो आप देख सकते हो वैसोडाइलेशन इसके अंदर होता है, ब्रोंकियो कंस्ट्रिक्शन यानी ब्रोंकाई कंस्ट्रिक्ट कर जाती हैं एंड जो भी ब्लड वेसल्स हैं वो डायलेट हो जाती हैं, यानी वो उनके अंदर स्वेलिंग आ जाती है, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। कंस्ट्रिक्शन नहीं हो रही, डायलेशन हो रही है, ठीक है, तो सिकुड़ नहीं रही हैं, वो एक्सपैंड कर रही हैं एंड इसकी वजह से ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन घट जाता है, ठीक है। तो इसी को एनाफाइलैक्सिस बोलते हैं और इसे ट्रीट करने के लिए एड्रेनालिन या एंटीहिस्टामिन्स की ज़रूरत होती है। आपको पता होगा एलर्जिक रिस्पॉन्स है तो हिस्टामिन्स रिलीज हो रहे हैं, इस वजह से होता है, तो हमें एंटीहिस्टामिन्स देने होते हैं ताकि वो एलर्जी का जो भी उस पर्सन को रिस्पॉन्स शो हो रहा है उसके सिम्टम्स हट जाएं, ठीक है। और सिम्टम्स हटेंगे सिर्फ, वो एक्चुअल में हिस्टामिन प्रोडक्शन को नहीं रोकेगा, तो एंटी हिस्टामिन आपको यहाँ याद रखना है। नेक्स्ट आता है टाइप टू हाइपर सेंसिटिविटी। इसे साइटोटॉक्सिक हाइपर सेंसिटिविटी भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे साइटोटॉक्सिक cells की ज़रूरत होती है, ठीक है, टी सी cells. और यहाँ पे एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये कि एंटीबॉडीज़ यहाँ पे जो भी बनती हैं वो टारगेट किसको करती हैं, antigens which are present on the cell surface. तो सेल बाउंड एंटीजन्स की यहाँ इन्वॉल्वमेंट होती है। पीछे हमने जो पढ़ा था वो आईजीई था, यानी जो रिलीज हो गई थी एंटीबॉडीज, यानी कि वो सेल के सरफेस पे बाउंड नहीं थी। बट जो टाइप टू होता है सेल सरफेस पे बाउंड एंटीजन्स के खिलाफ ही ये हाइपर सेंसिटिविटी रिस्पॉन्स होता है। और यहाँ पे जो भी एंटीबॉडीज जिनकी इन्वॉल्वमेंट होती है वो है जी और एम। वहाँ ई थी, यहाँ जी और एम है। एक टेबल भी बना सकते हो, याद रखने के लिए इजी रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ देखते हैं तो आपको यहाँ दिख रहा होगा कि टाइप टू कहाँ होता है, in response to host cells और टू नॉन सेल्फ cells. मतलब सेल्फ cells के रिस्पॉन्स में भी हो सकता है या नॉन सेल्फ cells के रिस्पॉन्स में भी हो सकता है। सेल्फ कब, जैसे ऑटो इम्यून रिस्पॉन्स होता है, खुद के ही बॉडी के ऑर्गन्स को, टिश्यूज को बॉडी हार्म करने लगती है, तो तब भी हो सकता है ये हाइपर सेंसिटिविटी रिस्पॉन्स, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये हमारी बॉडी के cells नहीं है, ये बाहर से आए हैं। नॉन सेल्फ cells के केस में भी हो सकता है, जैसे ब्लड ट्रांसफ्यूजन, गलती से किसी और ब्लड ग्रुप का ब्लड चढ़ा दिया जाए तो बॉडी को लगेगा कि ये बॉडी का नहीं है, ये एंटीजन्स को तो हम जानते नहीं है, तो उसे ख़त्म करना शुरू कर देगी। वही केस होता है यहाँ टाइप टू हाइपर सेंसिटिविटी। क्या होती है ये पूरी प्रोसेस, तो देख सकते हो एंटी एंटीबॉडी जो है वो सेल से बाइंड करेगी, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होगा, डीग्रैन्युलेशन होगा न्यूट्रोफिल्स का, यानी ग्रैन्यूल्स रिलीज होंगे, एंड मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स बनेगा और मेम्ब्रेन को अटैक करना शुरू कर देगा उस पर्टिकुलर सेल के जो कि बॉडी को लगा कि खुद के नहीं है, तो उनका डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, जिसकी वजह से टिश्यू स्पेसिफिक डैमेज होगा, यानी वो पर्टिकुलर टिश्यू खत्म हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल इसका देखो क्या बताया, acute transfusion reaction, blood match नहीं किया, चढ़ा दिया, तो उसकी वजह से ये प्रोसेस होती है। एंड इसकी वजह से ज़्यादा कुछ नहीं होता, हीमोलाइसिस होती है, यानी सामने वाले का ब्लड जो आपने चढ़ाया उसे ख़त्म कर दिया जाएगा, उसके cells को ख़त्म कर देगी बॉडी और कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो ब्लड वेस्ट हो गया आप बोल सकते हो, तो हीमोलाइसिस हो जाती है। और ये haemolysis tumour necrosis factor TNF बोलते हैं इसे, उसकी मदद से होता है, इंटरल्यूकिन्स नाम के फैक्टर्स की वजह से भी होता है।
नेक्स्ट आता है टाइप थ्री हाइपर सेंसिटिविटी ये होता है एंटीजन्स के खिलाफ जो कि सॉल्युबल है। पीछे हमने पढ़ा सेल के सरफेस वाले एंटीजन्स के, ये था एंटीजन्स जो कि सॉल्युबल है। यहाँ पे भी जी और एम एंटीबॉडीज की ही इन्वॉल्वमेंट है। ये वाली जो हाइपर सेंसिटिविटी होती है इसे इम्यून कॉम्प्लेक्स हाइपर सेंसिटिविटी बोलते हैं। ठीक, इसके अंदर क्या होता है तो वो टिश्यूज जो कि हाई ब्लड फिल्ट्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जैसे किडनी ब्लड फिल्ट्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, साइनोवियल जॉइंट्स जो होते हैं, इन सबको टारगेट करती है ये वाली हाइपर सेंसिटिविटी। इसीलिए रूमेटॉइड अर्थराइटिस इसमें एग्जाम्पल आता है, ऑटो इम्यून डिजीज है जिसके अंदर क्या होता है, इन्फ्लेमेशन होती है, पेन होती है साइनोवियल जॉइंट्स के अंदर, जैसे नी वगैरह में। इसमें क्या होगा तो वही complement chain, complement system activate होगा, वेसो परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी, यानी ब्लड वेसल ज़्यादा परमिएबल हो जाएंगी, जिसकी वजह से क्या होगा, इन्फ्लेमेशन, सूजन, स्वेलिंग होगी, ज़्यादा से ज़्यादा ल्यूकोसाइट्स उस पर्टिकुलर एरिया में आ जाएंगे, और कुछ नहीं है इसमें ज़्यादा। ये टाइप थ्री था। और एक लास्ट टाइप फोर आता है जिसे सेल मीडिएटेड भी बोलते हैं, क्योंकि ये बेसिकली टी cells जो एंटीजन स्पेसिफिक टी cells हैं उनके थ्रू मीडिएट होती है। इसको सबसे ज़्यादा टाइम लगता है। जैसे हम टाइप वन से टाइप फोर की साइड जा रहे हैं, वैसे वैसे ड्यूरेशन जो है सिम्टम्स अपीयर होने की या आप बोल सकते हो रिस्पॉन्स की, वो ज़्यादा ड्यूरेशन बढ़ती जाएगी, तो वो आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपको याद रखना है क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा लगता है इसीलिए इसे डिलेड टाइप हाइपर सेंसिटिविटी भी बोलते हैं। इसके अंदर क्या होगा, टी एच cells एक्टिवेट होंगे जिनके ऊपर सी डी फोर प्लस वाला जो रिसेप्टर होता है वो अटैच्ड होता है, तो टी हेल्पर cells जो होंगे, टी एच cells एक्टिवेट होंगे, कीमोकाइंस केमिकल्स का सिक्रीशन होगा, मैक्रोफाजेस उस पर्टिकुलर एरिया में साइटोकाइंस वगैरह सारे आ जाएंगे और इन्फ्लेमेटरी फैक्टर्स आ जाएंगे, फिर इन्फ्लेमेशन हो जाएगी यानी स्वेलिंग हो जाएगी। इसे लोकल टिश्यू डैमेज या सेल मीडिएटेड साइटोटॉक्सिसिटी भी बोलते हैं। एग्जाम्पल इसमें कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस आता है। इसमें बेसिकली क्या होता है कि टी एच cells जो होते हैं इन्फिल्ट्रेशन वाली साइट पे जल्दी नहीं पहुंच पाते, धीरे धीरे पहुंचते हैं, जिसकी वजह से उस पर्टिकुलर एरिया में डर्मेटाइटिस, डर्मा मतलब स्किन, तो स्किन के ऊपर रेडनेस आपको देखने को मिलेगी, ईचिंग होगी, स्वेलिंग होगी और वो रेड कलर का हो गया यानी वहाँ हीट भी प्रोड्यूस हुई है। तो ये टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी होता है। तो I hope कि आपको चारों टाइप के हाइपर सेंसिटिविटी रिस्पॉन्सेज बिल्कुल अच्छे से समझ आ गए हो। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, thank you.